गजाननं भूतगणादिसेवितं कपेत्थयम्बूफलचारुवक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारिकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरेत्। सब द्वारन को छोड़ के आयो तेरे द्वार, श्री वृषभान की लाडली जरा मेरी ओर निहार। कथा प्रारंभ होते हैं सुनहु वीर हनुमान, राम लखन सिय जानकी सदा करो कल्याण। सियापति राम जय जय राम। वृंदावन बिहारी लाल की जय। सर्वप्रथम भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों में प्रणाम करके श्री व्यास जी महाराज, सरस्वती देवी एवं सदगुरुदेव के चरणों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूजनों का आशीर्वाद लेते हुए भगवान श्री बांके बिहारी मुरली मनोहर लाल से प्रार्थना करते हैं, गोविंद हमको सद्बुद्धि देना, धर्म का रास्ता दिखाना, अपनी भक्ति कृपा दृष्टि सदा बनाए रखना। बोलो कार्तिक महात्म की जय। श्री सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषिवरों, देवर्षि नारद जी राजा पृथु से कहते हैं कि हे राजन, भगवान वामन का रूप धारण करके राजा बलि की यज्ञ में गए। राजा बलि ने भगवान वामन का स्वागत किया, सिंहासन पर विराजमान करके वामन भगवान का पूजन किया। पूजन करके कह लगे, हे ब्राह्मण देवता, आपका कहाँ से आगमन हुआ है? आपको जो भी इच्छा है मुझसे दान ले सकते हैं। सर्वप्रथम वामन भगवान राजा बलि की प्रशंसा करते हैं कि हे राजन, तुम जैसे प्रतापी राजा का ये सब कहना बहुत ज्यादा श्रेष्ठ होता है। हे राजन, किसी दरिद्री से भी विष्णु भगवान को किया गया दान अक्षय हो जाता है। परम भक्ति से स्मरण से किए गए पुरुषोत्तम भगवान का नाम पवित्र करने वाला होता है। जो लोग विष्णु की भक्ति करते हैं उनका भी पाप विष्णु जी दूर अवश्य करते हैं। जिस प्रकार से जाने अनजाने में कैसे भी अग्नि का स्पर्श किया जाए, हमेशा जो है अग्नि पापों को, अग्नि इंसान को जलाती है। वैसे भगवान का नाम पाप रूपी वन को जलाकर के भस्म कर देता है। अग्नि में ब्राह्मण जो लोग हवन करते हैं, विष्णु भगवान प्रसन्न होते हैं। राजा बलि से वामन भगवान कहते हैं कि हे राजन, इसलिए दान ही सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। राजा बलि ने भगवान विष्णु के वचन सुनकर के, वामन भगवान के वचन सुनकर वामन भगवान का पूजन किया। कहा कि भगवान, मेरा जन्म सफल है, यज्ञ जीव सब कुछ सफल हो गया है। मैंने कोई पूर्व जन्म की तपस्या करी जिससे आप जैसे ब्राह्मण का, बामन का मेरे घर में आगमन हुआ है। मैं भाग्यवान हूँ, मैं आपका सेवक हूँ, क्या आज्ञा है? बामन जी कहते हैं कि हे राजन, हमको केवल तीन पग भूमि चाहिए जिससे जो है मैं बैठकर की तपस्या कर सकूं। ऐसा वचन सुनकर के राजा बलि ने कहा कि आप राज्य क्यों नहीं मांगते? ग्राम नगर धान कुछ और मांगो। सूत जी कहते हैं, बामन रूपधारी वाम भगवान विष्णु बामन रूप में वैराग्य दिखाते हुए कहने लगे कि हे राजन, तुमसे गुप्त से भी गुप्त वचन कहता हूँ, संगहीन को धन से क्या, हमको धन की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम ब्रह्मचारी बालक हैं। जीवन के अंतर्यामी है, ऐसा जानकर के सब बराबर होना चाहिए। धन से कभी संत को प्रयोजन नहीं होना चाहिए। निश्चय पृथ्वी क्षत्रियों के वश में है, उनकी आज्ञा में सब रहते हैं, परम पद को प्राप्त होते हैं। सब जीवन को अपने समान देखते शांत चित्त से ऐसे लोगों को कौन देने वाला होता है? क्या दिया जाए? क्षत्रियों को, ब्राह्मणों को पृथ्वी का दान देना चाहिए। क्षत्रिय ब्राह्मणों की सेवा करते हैं, ब्राह्मणों को दान देते हैं, और ब्राह्मण भी अपने छठे अंश पुण्य का फल क्षत्रियों को देवे। हे राजन, पृथ्वी दान का मातम सुनो, हमको छोड़ करके दूसरा भी कहने में समर्थ नहीं है। जो लोग कुटुंबी ब्राह्मण को पृथ्वी का दान देते हैं, वो आगा गमन रहे से जन्म मरण से मुक्त होकर ब्रह्मलोक को जाते हैं। जिसने भूमि दान करी, सब कुछ दान किया। भूमि देने वाला मोक्ष को प्राप्त होता है। जो रोजगार रोजगारहीन दरिद्री गरीब ब्राह्मण को भूमि दान करता है उसका फल आप श्रवण करें। हे राजन, गंगा जी के तट में विधि विधान से अश्वमेघ यज्ञ करने का जो फल प्राप्त होता है, ब्राह्मण को पृथ्वी दान करने से प्राप्त हो जाता है। पृथ्वी निश्चल नहीं है। मंदाता बहुत से राजा पृथ्वी पर आए और सभी पृथ्वी को छोड़कर चले गए, परंतु पृथ्वी दान करके सबको स्वर्ग की प्राप्ति हुई है। चंचल लक्ष्मी से जो लोग परम पद को साधते हैं वही धन्य हैं। ये जन्म उनका ही कृतार्थ होता है। भूमि दान के समान राजन दूसरा कोई दान ना हुआ और ना ही होगा। आपसे राजन एक इतिहास कहते हैं। ब्रह्मकल्प में रोजगारहीन दरिद्री भद्रमती नाम का एक ब्राह्मण मुनि था। उनके चा उनके जो है पुण्य शास्त्र के अनुसार छह पत्नियां थीं, जिनके नाम थे सुता, सिंधु, यशोमती, कामनी, मालिनी, शोभा। उन स्त्रियों से उस ब्राह्मण के 240 संतान लड़के पैदा हुए। भद्रमती नाम के मुनि जो है इतना वंश चला के लड़कों को भूख से पीड़ित देख करके आप भी भूख से पीड़ित रहने लगा। वंश उस समय पर इसलिए हो जाता था कि सतयुग में प्राणी की आयु एक लाख वर्ष होती थी, त्रेता युग में दस हजार वर्ष थी, द्वापर में एक हजार वर्ष थी। तो ये सतयुग के समय की बात है, जब लाखों वर्ष की उम्र है तो इंसान के वंश वृद्धि भी होना स्वाभाविक होता है। अपने पुत्रों को भूख से पीड़ित देख करके धर्म, अतिथि पूजन, आचार, स्नान से रहित जन्म को धिक्कारने लगा। भद्रमती मुनि ब्राह्मण कहता है कि बिना धन के जीवन यापन नहीं होता। गुण सौम्यता समाचीन कुल जन्म सब दरिद्री से शोभित नहीं होते। पुत्र पुत्र भाई शिष्य दरिद्री को छोड़ देते हैं, चाहे ब्राह्मण हो चाहे चांडाल हो, जिसके पास धन होता है वही भाग्यवान होता है। दरिद्री पुरुष मुर्दा के समान तीनों लोकों में निंदित होता है। द्रव्यवान चाहे कठोर हो तब भी जो है उसकी हमेशा कोमल प्रशंसनीय होता है। गुणहीन भी गुणी है, मूर्ख भी विद्वान कहा जाता है अगर धन है तो। दरिद्री के दुख से आशा अति दुखदाई होती है। आशा में प्राप्त मनुष्य अत्यंत दुख को प्राप्त होते हैं। जो लोग आशा के दास हैं वो सबके दास रहते हैं। आशा जिसकी दासी है उनका सब लोग दास है। सब शास्त्रों के जानने वाले दरिद्री गूंगे के समान रहते हैं। चाहे कितना भी ज्ञान हो, अगर गरीब है तो वो एक गूंगे के समान रहता है, और अगर मूर्ख है, पैसा है तो उसे विद्वान समझा जाता है।
इसलिए दैत्य रूपी महाग्राह ने जिसको पकड़ा है उसको छुड़ाने वाला कोई नहीं है। इस प्रकार से दुख से दुखी होकर के अपनी पत्नी और बच्चों को दुखी देख करके भद्रमती मुनि जो है अपने मन में विचार करने लगा कि हमें क्या करना चाहिए। सब शास्त्रों का अर्थ जानने वाला भद्रमती ब्राह्मण जो है अपने मन में विचार करने लगा कि बच्चों का पालन पोषण कैसे किया जाए। ऐसा विचार करके भद्रमती ब्राह्मण अपनी पत्नी और बच्चों के साथ कुसुम्बी नामक नगरी को गया, जहाँ पर एक धनवान सुघोष नाम का ब्राह्मण रहता था। उसके पास जाकर के कहा कि हे ब्राह्मण देवता, आप मेरे वंशजों को पांच पांच हाथ भूमि दान कर दो। धर्म में प्राप्त सुघोष जो है कुटुंबी ब्राह्मण को देख करके उस भद्रमती ब्राह्मण का पूजन करा। कहा कि हे भद्रमते, मैं कृतार्थ हूँ, मेरा जिया सफल है, जो आप जैसे एक गृहस्थी ब्राह्मण की सेवा करने का मुझे सौभाग्य प्राप्त होगा। धर्म में प्राप्त सुघोष ने पूजन करके पांच पांच हाथ भूमि सबको दे दी। पृथ्वी ही पुण्य है, ये पृथ्वी विष्णु की है, विष्णु से पालित है, इसलिए इस पर मेरा कोई अधिकार नहीं है, ऐसा कह करके दे दी। सुघोषनाथ ब्राह्मण ने विष्णु जी को भक्ति से पूजित करके भद्रमती को पांच पांच हाथ भूमि दी। सुघोष भूमि दान के प्रभाव से मृत्यु के बाद में वैकुंठ लोक को चला गया। पूर्व जन्म के स्मरण से प्राप्त उसी जो है सब ज्ञान था, इसलिए भद्रमती को उसने भूमि दान करी। पांच हाथ पृथ्वी कुटुंबी ब्राह्मण को देकर के पांच पांच हाथ सबको देख करके भगवान विष्णु को प्राप्त हुआ। भगवान विष्णु ने भद्री नामक ब्राह्मण को ऐश्वर्य दिया और उसके वंश को उत्तम मोक्ष दिया। इसलिए हे राजन, तुम सभी धर्मों को जानते हो, हमको तीन पग भूमि दे दो जिस पर हम बैठ कर के तपस्या करेंगे। बलि ने आनंद से वामन भगवान के वचन सुने तो बड़ा प्रसन्न हुआ और गंगा सागर लेकर के उससे संकल्प करने लगा। उसी समय शुक्राचार्य जी ने कहा, हे राजन, जरा इधर आओ। शुक्राचार्य जी ने बुला करके कहा कि राजन, जो तुम जिसको संकल्प कर रहे हो, ये ब्राह्मण के रूप में स्वयं साक्षात विष्णु हैं, जो तीन पग में तीनों लोक ले लेंगे। राजा बलि ने कहा, गुरुदेव, अगर ये विष्णु हैं तो ऐसा सौभाग्य मुझे जाने नहीं देना चाहिए। जो तीनों लोकों के स्वामी हैं, वो चाहते तो मुझे मार के भी ले सकते थे, अगर मुझसे दान ले रहे हैं, भिक्षुक बन के आए हैं, तो ऐसा सौभाग्य कब प्राप्त होगा।
राजा बलि इतना कह करके जब जल गिराने लगे, शुक्राचार्य टोटी में आकर के बैठ गए। भगवान विष्णु वामन भगवान समझ गए, सो टोटी में जो है कुशा डाली, जिससे शुक्राचार्य की एक आंख फूट गई। उसी समय जो है शुक्राचार्य वहां से तुरंत जो है निकल कर भागे। बलि ने जैसे ही वामन भगवान को संकल्प किया, उसी समय भगवान ने त्रिविक्रम रूप धारण करना शुरू किया। भगवान ने विराट रूप धारण कर लिया। एक पग से नीचे के लोग, दूसरे पग से ऊपर के लोग और शरीर में दसों दिशाएं नाप ली। जब जो है भगवान का दूसरा कदम ब्रह्मांड के अंत में, अंत ब्रह्मांड के बाहर निकला तो ब्रह्मांड को जो है ऊपर का हिस्सा फट गया। उस दरवाजे से एक जल की धारा अंदर आई, जो ब्रह्मा जी ने कमंडल में चरण को धो के ले ली, जिससे देव गंगा उत्पन्न हुई। वो जल ब्रह्मादिक देवताओं को पवित्र करने वाला सप्त ऋषियों के द्वारा सेवित बना। सुमेर वो वहीं से सुमेर के ऊपर पड़ा, ये वही गंगा है। ऐसा अद्भुत कर्म देखकर ब्रह्मादिक देवता देवता ऋषि मुनि स्तुति करने लगे। ब्रह्मादिकों के परम श्रेष्ठ स्वामी आत्मस्वरूप महिमा वाले अनंत मूर्ति भगवान को जो है सभी देवता जो हैं भगवान श्री हरि नारायण की, वामन भगवान की स्तुति करने लगे। भगवान के त्रिविक्रम रूप की स्तुति करी। भगवान जो है राजा बलि से कहते हैं कि हे राजन, दो पग में मैंने संपूर्ण ब्रह्मांड को नाप लिया, तीसरा कदम कहाँ पर रखूं? वामन भगवान के वचन सुनकर के राजा बलि ने कहा, हे प्रभु, मैं कैसे, मैं तो आपका सेवक हूँ। तब विंध्यास बलि जो बलि की पत्नी थी कहती है, प्रभु मेरे एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। प्रभु आप बताइए, इस संसार में धन बड़ा होता है या धनी बड़ा होता है? भगवान ने कहा कि देवी, धन जड़ है, धनी बड़ा होता है। राजा बलि की पत्नी ने कहा कि प्रभु, दो कदम में मेरे स्वामी की संपत्ति आ सकती है, तो एक कदम में मेरे स्वामी क्यों नहीं आएंगे? राजा बलि को चरणों में लिटा दिया। वामन भगवान ने राजा बलि के सिर पर कदम रख करके तीसरा कदम पूरा करा। उसके बाद जो है वामन भगवान ने राजा बलि को अपने गले से लगा लिया। कहा कि हे पुत्र, तुम जो है इंद्र बनना चाहते थे, पर चिंता ना करो, इस मनवंतर की व्यवस्था चलने दो, अगले आने वाले मनवंतर पर तुमको मैं इंद्र बनाऊंगा। अब तुम इस समय रसातल लोक को चले जाओ। राजा बलि से कहा कि चिंता ना कर, मैं तुम्हारे द्वार पर नित्य प्रति पहरा दूंगा और तुम्हारे रसातल सुतल लोक की मैं हमेशा रक्षा करूंगा। वहां किसी भी प्रकार का कोई भी भय नहीं होगा।
राजा बलि को इस प्रकार से भगवान ने रसातल को सुतल लोक में भेज दिया। ऋषिवर कहने लगे, भगवान, महाविष्णु ने विरोचन के पुत्र बलि को घोर सर्पों से युक्त सुतल लोक में क्या भोजन दिया? वहां तो भोजन भी नहीं होता। श्री सूत जी कहते हैं, अग्नि में बिना मंत्र जो हवन किया जाता है, अपात्र को जो दान दिया जाता है, अपवित्रता से जो हवन दान पुण्य किए जाते हैं, बिना भाव के किए जाते हैं, उन सब का फल राजा बलि को प्राप्त होता है। इस प्रकार से बलि को राक्षसों को रसातल दिया, देवताओं को स्वर्ग प्राप्त हुआ। देवताओं ने, ऋषि मुनियों ने, गंधर्वों ने वामन रूप भगवान की स्तुति करी। वामन भगवान के कर्मों को देख करके सभी ऋषि मुनि सभी भगवान श्री हरि की प्रार्थना करने लगे। इस प्रकार से भगवान के चरणों से गंगा जी की उत्पत्ति हुई। भगवान विष्णु के चरणों से उत्पन्न गंगा जी का ऐसा प्रभाव है, इसके स्मरण मात्र से प्राणी पापों से छूट जाता है। गंगा निश्चय ही सभी पापों को दूर करती है। हे राजन, ये पंचमहाभूतों से भरा हुआ शरीर एक दिन भस्म हो जाता है, उसकी भस्म भी गंगा जी का स्पर्श कर लेती है, उसे भी मोक्ष प्राप्त हो जाता है। गंगा जल के बिंदु मात्र सेवन से नरकों का भय नहीं रहता। मुनियों ने जो पाप कहे हैं वो सब गंगा जी के स्मरण मात्र से एक बूंद गंगा जल से भस्म हो जाते हैं। जो पुरुष इस अध्याय को सावधान होकर के सुनता है, गंगा जी के उत्पत्ति के महत्व को सुनता है, उसे अश्वमेध यज्ञ का फल प्राप्त होता है। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। आज के दिन भक्तों कलीना नहीं खाना है और कल के दिन आंवला नहीं खाना है। कथा सदा होती रहे, सुनहु वीर हनुमान, राम लखन सिय जानकी, सदा करो कल्याण। सियापति राम जय जय राम, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। कलिंदा जो नहीं खाना है, कलिंदा कहते हैं तरबूजे को, तरबूजाद, और कल के दिन आंवला। आप सभी को जय श्री राम।